Okay, welcome back. अभी आपका पैराडॉक्स, अभी तो आप एक एक लिटरेरी टर्म इंडिविजुअली देख लो। मैं कल या परसों में एक मिक्स्ड सारे सेंटेंसेस का वीडियो डाल के और थ्योरी में क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं और डिफरेंस क्या है। जैसे कोई चीज़ हम मेटाफर कह रहे हैं, Personification क्यों नहीं, या Personification कह रहे हैं, मेटाफर क्यों नहीं, या Paradox कह रहे हैं, Antithesis क्यों नहीं, या हम उसको Paradox कह रहे हैं, कायास्मस क्यों नहीं। ये जो चीज़ें हैं ना, इसको हम ऑक्सीमोरॉन है, Antithesis क्यों नहीं, इस तरीके का विद इन अ डे और टू मैं डाल दूंगी। कल नहीं डाल पाऊंगी तो भी इन अ डे और टू कर दूंगी। First see this paradox definition. Paradox का मतलब आज तक जो हम सुनते आए हैं और जिसे हम सच मानते आए हैं, आज हम कुछ ऐसा सुन रहे हैं जो उससे बिल्कुल अलग है। जैसे आप लोगों ने, अ, लिटरेचर में बीए फर्स्ट ईयर में death be not proud poem पढ़ी होगी, तो उसमें है डेथ दाउ शाल्ट डाई, मृत्यु तुम मर जाओगे। तो आज दिन तक तो हम यही सुनते आए हैं कि मृत्यु सबको मारता है, और अब पोएट कह रहे हैं कि मृत्यु तो खुद ही मर जाएगा। तो ये Paradox है। सेकेंड ईयर में, बीए सेकेंड ईयर में आप लोगों ने elegy written in a country churchyard by Thomas Gray पढ़ी थी, जिसमें एक बहुत फेमस लाइन है, the paths of glory lead but to the grave, यानी सफलता के सीढ़ियाँ जो हैं वो कब्र तक ही इंसान को ले जाती हैं। तो हम तो सुनते हैं सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ते रहो तो पता नहीं कहाँ पहुँच जाएंगे, और कवि कह रहा है कहाँ पहुँचना है, कब्र तक ही तो पहुँचना है अंततः। Paradox एक ऐसा स्टेटमेंट होता है जो सुनते ही हम सख्ते में आ जाते हैं कि ये क्या कहा इसने, पर हम थोड़ी गहराई से विचारें तो हमें उसमें एक सच्चाई नज़र ज़रूर आएगी। तो definition, a paradox is a statement, a paradox is a statement, paradox एक ऐसा कथन होता है विच अपीयर्स कॉन्ट्रडिक्टरी, जो एक विरोधाभास की तरह प्रतीत होता है, अटपटा सा प्रतीत होगा, कॉन्ट्रडिक्टरी। हमने आज तक जो सुना है उसकी समहाउ काट कर रहा है, कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है।
बट परंतु विच नेवरदलेस जो कि फिर भी नेवरदलेस मेक्स सेंस हमें उसमें सेंस नज़र आएगा when you examine it closely जब आप उसको बारीकी से देखते हैं, विचारते हैं तो आपको उस आ, कथित रूप से अटपटा लगने वाला वाक्य जो है उसमें भी सेंस नज़र आएगा। एग्जाम्पल विलियम वर्ड्सवर्थ का ये एक बहुत फेमस लाइन है उनकी पोएम का सोनेट का एक the child is father of man अब चाइल्ड कैसे फादर ऑफ मैन बन सकता है? पर कवि के कहने का मतलब है कि बचपन में ही समझ में आ जाता है कि ये बच्चा आगे जाके क्या बनेगा। फादर कौन होता है? फादर वो है जो पहले आया है, सन तो बाद में आता है। पर वर्ड्सवर्थ हमें कह रहे हैं कि बचपन में ही बच्चे के हाव भाव गुण वगैरह देखकर समझ में आ जाता है कि आगे जाकर कैसा निकलेगा। इसलिए चाइल्ड वाला जो स्टेज है वो पहले आता है और उसी में पता चल जाता है कि कुछ ऐसा ही आगे जाकर भी ये करेगा। तो ये पैराडॉक्स का एग्जाम्पल है। और एग्जाम्पल्स देखिए, you have to spend money to make money. You have to spend money, आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा पैसा बनाने के लिए। अरे पैसा बनाने के लिए पैसा खर्च करना पड़ेगा, पर अगर ये पैराडॉक्स है, अगर हम गहराई से विचारें तो बिल्कुल एक धंधा भी करना है, कुछ करना है, तो आपको पहले उसके लिए कुछ खर्च तो करना पड़ेगा, तभी आप रिटर्न में कुछ पाते हैं। तो you have to spend money to make money. दूसरा, the more you fail the more likely you are to succeed. आप जितना ज़्यादा फेल होते हैं उतने ही चांसेस हैं कि आप आगे जाकर बहुत सफल हो जाएंगे। क्यों? देखो अटपटा लग रहा है, जितनी बार फेल होंगे, फेल होना ज़रूरी है, क्योंकि कहने वाला ये कहना चाह रहा है आप फेल हो होकर अपनी गलतियों को सुधारते हो, उससे सीखते हो, आगे जाकर वो सफलता में परिवर्तित हो जाता है। The more you fail the more likely you are to succeed. उतनी ही ज़्यादा चांसेस बढ़ जाती हैं कि आप सफल होगे, क्योंकि आप करना ही छोड़ दोगे तो काम ही ख़त्म, पर करते रहोगे करते रहोगे तो फिर आगे जाकर उन्हीं गलतियों से सीख के उन्हीं को सुधार कर व्यक्ति सफलता हासिल कर लेता है। तीसरा, the enemy of my enemy is my friend. मेरे दुश्मन का दुश्मन मेरा दोस्त है। सुनने में अटपटा लग रहा है पर सच भी है, मेरे दुश्मन का दुश्मन, भाई मेरा भी दुश्मन उसका भी दुश्मन, तो हम दो तो दोस्त बन सकते हैं ना, ये पैराडॉक्स है।
इस सेंटेंस को ध्यान से देखो, I have to be cruel to be kind. आपको याद रखना है फिगर्स ऑफ स्पीच में स्ट्रक्चर बहुत महत्वपूर्ण है। हम आज नहीं कल ऑक्सीमरॉन करेंगे। ऑक्सीमरॉन में यही statement I have to be cruel to be kind को थोड़ा सा अलग अगर उसकी बनावट हो जाए तो फिर वो कुछ और हो जाएगा, है ना। तो केवल स्ट्रक्चर का डिफरेंस है। अब देखो अगला क्या कह रहा है, I have to be cruel, मुझे क्रूर होना पड़ेगा दया करने के लिए। कभी हमने सुना है कि दया करने के लिए क्रूर होना पड़ रहा है? बट अब देखो एक सर्जन के हाथ में चाकू है, है ना, और उसको क्रूअल होना पड़ेगा, उस शरीर को तकलीफ देनी पड़ेगी तभी वो चीज़ शरीर से हटेगी। तो वो एक तरीके से काइंडनेस है कि वो प्रॉब्लम हट गई शरीर से। तो I have to be cruel to be kind, paradox है। डेथ दाउ शाल्ट डाई, अभी हमने जो देखा बी ए पार्ट वन का जो पोएम था, सोनेट थी आपकी डेथ बी नॉट प्राउड, उसमें लास्ट लाइन है डेथ दाउ शाल्ट डाई, ये पैराडॉक्स है। मौत जो कि सबको मारता है, हमने तो यही सुना है, मौत तू खुद मर जाएगा, ये पैराडॉक्स है। अगला ये थॉमस ग्रे का elegy written in a country churchyard, the paths of glory lead but to the grave. सफलता के रास्ते सीढ़ियाँ, हमको तो लगा सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ के पता नहीं कहाँ पहुँचेंगे, पर राइटर कह रहा है कि सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते कब्र तक ही तो जाना है। अगला, लेस इज मोर, कम ज़्यादा है। अरे ऐसे कैसे? कल्पना करो कोई बहुत ज़रूरी काम करना है, उसमें जितने कम लोग और समझदार लोग शामिल हो उतने अच्छे हैं। बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हो गई तो काम बिगड़ेगा, है ना। इंग्लिश में कहते हैं ना, too many cooks spoil the broth. उसी तरह से लेस इज मोर, कम कभी-कभी ठीक रहता है, ज़्यादा ही रहता है, पैराडॉक्स। ये बहुत फेमस है, Animal Farm by George Orwell. All animals are equal but some are more equal than others. आप लोगों ने हो सकता है कंपल्सरी इंग्लिश में कोटा यूनिवर्सिटी में पढ़ा हो कभी एनिमल फार्म, जिसमें वो कम्युनिज्म और सोशलिज्म और वो सारी चीज़ों के ऊपर है कि पहले तो वो जानवर कैसे इंसान से नफरत करते थे क्योंकि इंसान शोषण करता है जानवरों का, और जानवर सोचते हैं हम सब मिलकर अपने ऊपर शासन करेंगे, इंसान को भगा देते हैं और हम सब बराबर होंगे। पर फिर जानवरों में भी पॉलिटिक्स शुरू हो जाती है और जो पिग्स होते हैं, सुअर, वो नेता बन बैठते हैं और फिर धीरे-धीरे एक कानून बना लेते हैं, ऑल एनिमल्स आर इक्वल। हाँ ये तो ठीक है हम सब बराबर हैं, पर हम में से कुछ ज़्यादा बराबर हैं। पैराडॉक्स, ये कैसे?
Nine, change is the only constant. कितनी अटपटी बात है, परिवर्तन ही स्थिर है। तो परिवर्तन ही स्थिर है, कांस्टेंट मतलब बार बार लौट कर आने वाली चीज, constant, something which constantly returns. तो चेंज ही कांस्टेंट है, क्योंकि चेंज ही, बदलाव ही एक ऐसी चीज है जो हमेशा चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है। चीज़ें आती हैं, चीज़ें जाती हैं, वो तो ठीक है, पर बदलाव या परिवर्तन वो नियम जो है वो तो स्थिर है, कांस्टेंट है। ये पैराडॉक्स है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं Personification. और आप एक चीज़ समझो, मेटाफर आपको मोटा-मोटा पता है मेटाफर क्या है, हम लोगों ने क्लास में खूब मेटाफर्स कर लिए, बट एक चीज़ Personification भी किया है, मोटा-मोटा समझो। अगर मैं कहूँ time is a thief, metaphor में टाइम इज अ थीफ, आपको मेटाफर इसलिए भी क्लियर होना चाहिए क्योंकि हाइपरबली देखते वक्त आपको मेटाफर थोड़ा सा क्लियर हो तो अच्छा ही है। टाइम इज अ थीफ, समय चोर है। अब समय कुछ कर नहीं रहा, बस समय चोर है, ये मेटाफर है, है ना। दूसरा देखो, time stole the years of his youth. अब यहाँ पर समय इंसान की तरह, इंसान बनकर मानो कुछ कर रहा है। टाइम स्टोल, समय ने चुरा लिया, जैसे इंसान चोर होते हैं वैसे समय चोर बनकर चुरा कर ले गया the years of his youth, उसके जवानी के वर्षों को, समय को। ये Personification हो गया। Time is a thief metaphor है, पर जैसे टाइम इंसान की तरह बनकर उसके इंसान जैसे गुण या उसके कुछ एक्शंस इंसान की तरह हो गए, वो Personification हो गया। अन्य एग्जाम्पल्स देखिए, the bed groaned in pain. अब व्यक्ति पलंग पे सोता है और जब अगर थोड़ा भारी शरीर हो या फिर पलंग ही कमज़ोर हो तो वो चर्र चर्र करता है ना पलंग, तो द बेड ग्रोन्ड, ग्रोन्ड कराहना, दर्द के मारे, जैसे उसके ऊपर कोई भारी चीज़ रख दी हो, वो तो बेचारा नाजुक सा है और उसके ऊपर भारी भरकम वजन, उस तरीके से तो बेड करा रहा है दर्द के मारे, Personification, बेड इंसान की तरह करा रहा है। Art is a jealous mistress. कलाकार अपनी कला में ऐसा डूब जाता है कि उसको किसी चीज़ का ख्याल नहीं रहता, कला में ही डूबा रहता है। तो कला एक बहुत जेलस मिस्ट्रेस है। मिस्ट्रेस का मतलब वो एक सौतन की तरह, नहीं मेरी, मेरे पे ध्यान दो, तो वो इंसान सब कुछ भूल जाएगा, परिवार भूल जाएगा, खाना पीना भूल जाएगा, बस कला में ही डूबा रहेगा। तो कला किसी सौतन से कम नहीं है, बहुत जेलस है। Art is a jealous mistress. Money is a bad master.
कहते हैं money is a good servant but but a bad master. अगर पैसे को आप पूजने लग जाओ, उसको मालिक बना दो, तो फिर वो पैसा आपको बहुत बर्बाद कर देगा। तो पैसे को अपन अपन पैसे के मालिक रहें, मतलब अपना कंट्रोल पूरा रहे, हम उसको इतना इम्पोर्टेंस ना दें तो वहाँ तक ठीक है। Money is a bad master, वो पता नहीं क्या क्या उल्टे सीधे काम करा देगा अगर आप उसको मालिक बना दोगे। तो मनी को मास्टर बताया। द टॉवल हग्ड मी, तो शरीर को जिस तरीके से टाइटली जकड़ कर रखता है ना तौलिया, मानो हग किया हो किसी ने उस तरीके से। तो टॉवल इंसान थोड़ी है, पर वो हग करने का काम कर रहा है, लिपटने का। तो that is a personification example. Even walls have ears, दीवारों के भी कान होते हैं। तो दीवार इंसान थोड़ी है, तो उनके कान होना ये जो है आपका personification है। तो ऐसे सेंटेंसेस मेटाफर क्यों नहीं है, हम गहराई में देखेंगे। The picture in the magazine shouted for attention. कभी कभी कोई व्यक्ति बहुत भड़कीले कपड़े पहन के आए तो सबका ध्यान उस पर जाता है ना, वो ध्यान खींच रहा है अपनी तरफ। तो कोई कोई चित्र मैगजीन में ऐसा लाउड है, लाउड का मतलब सब मैगजीन को पन्ने पलटने वाला उस पिक्चर पर तो रुकेगा कि अरे ये क्या, कोई वायलेंस का सीन है, कोई ऐसा सीन है। तो द पिक्चर इन, अरे मुझे देखो मुझे देखो, जैसे वो पिक्चर कह रहा हो, इंसान हो और ध्यान आकर्षित कर रहा हो। The picture in the magazine shouted for attention, shout कर रहा है इंसान की तरह। अगला, death lays his icy hands on kings. भाई मौत राजा महाराजाओं पर भी अपने बर्फीले हाथ रखता है। इंसान की तरह डेथ के हाथ हैं और वो राजा महाराजाओं को भी अपने बर्फीले हाथों से छूता है, क्योंकि हमें पता है ना कि बॉडी कोल्ड हो जाती है। तो इसलिए death lays his icy hands on kings, मानो डेथ एक इंसान हो। Nativity crawls to maturity. Nativity जन्म के तुरंत बाद है ना, जन्म हुआ, वहां से इंसान धीरे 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 नेटिविटी क्रॉल कर रही है, बचपन रेंगते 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 बुढ़ापे तक पहुंच जाती है, बचपन रेंग रही है। तो वो बचपन को पर्सोनिफाई किया है, नेटिविटी क्रॉल्स रेंगना टू मैच्योरिटी। तो ये आपके personification है, और भी एग्जाम्पल्स होंगे।
How can we keep off, हम दूर कैसे रख सकते हैं ईर्ष्या की चुभन को। ईर्ष्या डंक मारती है किसी लिविंग क्रीचर की तरह, जैसे भंवरा डंक मारता है, ततैया डंक मारता है, और भी कुछ डंक मारता है, वैसे ईर्ष्या डंक मारती है इंसान को, इंसान उससे कैसे बचे। How can we keep off, keep off दूर रखना, एनवीज स्टिंगिंग, ईर्ष्या की डंक को या चुभन को। डेथ बी नॉट प्राउड, मृत्यु घमंड मत करो। दो हालांकि some have called thee mighty and dreadful, हालांकि कुछ लोगों ने तुम्हें बहुत ताकतवर, माइटी और भयानक बताया है। तो डेथ को ऐसे बात कर रहा है हमारा कवि जैसे डेथ सामने बैठा हो, अरे डेथ तू अपने आप को इतना वो घमंडी मत, इतना घमंड मत कर, अपने आप को इतना ताकतवर मत समझ, ना ही तो इतना भयानक है जितना लोग तुझे बताते हैं। तो डेथ को एक इंसान का दर्जा दिया है, मानो वो हमारी भाषा समझ सकता हो और कवि उससे बात कर रहे हैं। Time that gave doth now his gift confound, समय ने जो उपहार दिए, भेंट दिए, समय अब उसे वापस लेता जा रहा है। देखो जब युवावस्था होती है तो व्यक्ति के बड़े टैलेंट्स होते हैं, वो बहुत कुछ करता है, फिर बहुत ही उम्र ऐसी हो जाती है जब उसके हाथ पैर नहीं चलते, तो ऐसा लगता है कि समय ने दिए हुए उपहारों को वापस ले लिया। तो ये इसका मीनिंग है, टाइम दैट गेव, समय जिसने दिया, doth does now his gift confound, अब वापस ले रहा है। The flowers begged for water, चीख चीख के फूल कह रहे हैं अरे पानी दो, पानी दो, प्यास लग रही है, पानी दो, इतने मुरझाए हुए हैं, मानो वो विनती कर रहे हों इंसान की तरह, personification. The stars winked at me, तारों ने आंख मारी, तो ये विंक्ड इंसान की तरह। Lightning danced across the sky, बिजली आसमान में नाचने लगी। ये सारा आपका personification है। इसको उतारना चाहो आप उतार लो। नेक्स्ट, Antithesis. थीसिस का मतलब कथन, स्टेटमेंट।
Antithesis का मतलब पहले किए गए कथन के विपरीत दूसरा कथन करना। थीसिस तो स्टेटमेंट है, पहला कथन। Antithesis उस पहले वाले कथन के विपरीत कोई दूसरा कथन कर देना। अ स्ट्राइक, क्या है definition? A striking contrast of ideas, एक प्रभावशाली स्ट्राइकिंग कॉन्ट्रास्ट विपरीत स्थिति में, is made in the same sentence. एक ही सेंटेंस के अंदर दो भाग, पहला भाग कुछ कह रहा है और दूसरा भाग पहले भाग के विपरीत कुछ कह रहा है। Example, man proposes, God disposes. मनुष्य योजनाएँ बनाता है, प्रपोजेस, परंतु होता वो है जो भगवान की मर्जी होती है। मनुष्य कितनी योजनाएँ बना ले, मैन प्रपोजेस, ये पहला कथन है, ये थीसिस है। गॉड डिस्पोजेस Antithesis, इसके विपरीत गॉड डिस्पोजेस। दूसरा example, to err is human, गलती करना इंसान की फितरत है, पर माफी देना ईश्वर की फितरत है। To err is human, to forgive divine, उसके बिल्कुल ऑपोजिट, इंसान की कोई फितरत होना और उसकी ऑपोजिट फितरत ईश्वर की होना। Silence is golden, speech silver. देखिए ये ऑपोजिट्स वाला फिगर ऑफ स्पीच है। Love is the antithesis of hate, या hate is the antithesis of love. उसी तरह से war is the antithesis of peace, opposite होना, ये है antithesis. Silence is golden, speech silver. Silence, चुप रहना गोल्डन रूल है। बात कर लो पता नहीं मुँह से क्या निकल जाए, स्पीच इज सिल्वर, अननेसेसरी बखेड़े खड़े हो जाते हैं, speech is silver. Antithesis, silence is golden, तो उसका ऑपोजिट, साइलेंस का ऑपोजिट स्पीच, वो silver. Many are called but few chosen, बुलाया कईयों को जाता है, चुना कुछों को जाता है। इंटरव्यूज वगैरह में होता है ना, कईयों को बुलाते हैं, चुनते कुछ को हैं। मैनी आर कॉल्ड, ये फर्स्ट पार्ट है, इसके विपरीत कुछों को ही चुना जाता है। Five, give every man thy ear but few thy voice. सुनो सबकी, करो अपने मन की। उसी तरह से give every man thy ear, सबकी बात सुनो, But few thy voice, अपनी सलाह सोच समझ कर लोगों को दो, सबको अपने मन की बात मत बताते रहो। तो गिव एवरी मैन और उसके ऑपोजिट फ्यू, एवरी का ऑपोजिट यहाँ पर फ्यू कर दिया कि सबकी तो सुनो पर बहुत कम लोगों को अपनी राय या अपना विचार जो भी है वो बताओ। सिक्स, ये जो है हम इसको पैराडॉक्स में भी देखेंगे, हम डिफरेंस समझेंगे, मैं आपको एक बना के दे दूंगी। That is one small step for man. जब नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने चंद्रमा पर कदम रखा था तब ये कहा गया था छोटा सा कदम है मनुष्य के लिए, पर मानव जाति के लिए वो बहुत बड़ी छलांग थी। That is one small step for man. एक कदम बढ़ाया और नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने चंद्रमा पर कदम रख दिया, छोटा सा सिंगल स्टेप, परंतु मानव जाति के लिए वो एक जायंट लीप था। बट वन जायंट लीप, बहुत बड़ी छलांग फॉर मैनकाइंड, मानव जाति के लिए। अब हम देखते हैं Transferred Epithet. एपिथेट का मतलब विशेषण, एपिथेट का मतलब विशेषण, ट्रांसफर्ड इधर से उधर कर देना। जो क्वालिटी किसी मनुष्य की या किसी जीव जैसे पक्षी वगैरह की होती है, उसे ट्रांसफर करके अक्सर जनरली किसी निर्जीव पर ट्रांसफर कर दिया जाता है, उसे हम Transferred Epithet कहते हैं। एपिथेट का मतलब एडजेक्टिव, विशेषण। In this figure of speech, इस अलंकार में an epithet is sometimes transferred, एक विशेषण को ट्रांसफर कर दिया जाता है फ्रॉम वन टू अनदर, एक से दूसरे तक, generally from a living being to a non living thing, किसी जीवित जीते जागते इंसान से किसी निर्जीव तक। The quality of the living being, उस जीते जागते मनुष्य की quality is transferred to the non living, वो निर्जीव पर ट्रांसफर कर दी जाती है। हम देखते हैं एग्जाम्पल्स। अब he passed a sleepless night, he passed a sleepless night. Sleepless का मतलब नींद ना आना, पर नाइट संज्ञा से पहले स्लीपलेस लगाकर जब हम इस सेंटेंस को पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है जैसे नाइट को नींद नहीं आ रही, जैसे नाइट स्लीपलेस हो। स्लीपलेस तो इंसान है, और जैसे स्लीपलेस नाइट, नाइट को मानो नींद ना आ रही हो, इंसान को नींद नहीं आ रही। स्लीपलेसनेस इंसान की क्वालिटी है और वो नाइट तक ट्रांसफर हो गई। एक, एक सेंटेंस और इसी संदर्भ में देखो, ही लेड हिज हेड, उसने अपना सिर रखा on the sleepless pillow, pillow यानी तकिया, तकिया थोड़ी ना स्लीपलेस है, इंसान है स्लीपलेस और वो क्वालिटी तकिया तक ट्रांसफर हो गया जो इंसान की क्वालिटी है स्लीपलेसनेस, इसलिए ये Transferred Epithet है। The ploughman homeward plods his weary way, country churchyard वाले पोएम का लाइन है। किसान जो है हल चलाने वाला, वो किसान होमवर्ड घर की ओर धीरे धीरे कदम बढ़ाता है। हिज वियरी वे, वियरी का मतलब थकान भरा, वे का मतलब रास्ता, रास्ता थकान भरा है क्या? इंसान है थकान भरा, पर वो थकान इंसान की वियरी वे पर ट्रांसफर हो गई, वियरी वे, ये आपका Transferred Epithet है। उसी तरीके से ode to a nightingale by John Keats, a melodious plot of beechen green, a melodious plot, plot मतलब जमीन का टुकड़ा, मेलोडियस मतलब सुरीला। एक नाइटिंगेल नाम का बर्ड है जो गा रही है, बहुत सुरीलेपन के साथ गा रही है, उस नाइटिंगेल का सुरीलापन प्लॉट पर ट्रांसफर हो गया, a melodious plot of beechen green, beech नाम के पेड़ों से भरपूर। Transferred Epithet, मेलोडियस जो बर्ड की क्वालिटी है जमीन के टुकड़े पर ट्रांसफर हो गई। We get up on happy mornings, हम हैप्पी होते हैं या मॉर्निंग हैप्पी होती है? हैप्पी मॉर्निंग्स बता दिया, मॉर्निंग्स को हैप्पी बता दिया है, तो ये हैप्पीनेस मनुष्य की मॉर्निंग पर ट्रांसफर हो गई। उसी तरह से your heads must come to the cold tomb, कल हम, कल हम करेंगे सिनेक्डकी, मेटोनमी वगैरह वगैरह जो बचे कुचे हैं, ऑक्सीमोरॉन वगैरह। तो your heads must come to the cold tomb, tomb कब्र, तो कब्र ठंडा है या मरने के बाद इंसान का बदन ठंडा है? तो your heads must come to the cold tomb, कब्र को ठंडा बताया है। तो ये चीज़ आपका Transferred Epithet है, क्योंकि बॉडी की जो क्वालिटी है, डेड बॉडी की जो क्वालिटी है कोल्डनेस, वो टूम पर ट्रांसफर हो गई। कल आपको बाकी मिल जाएंगे।